Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम झटपट इंस्टेंट वाली खीर, जिसको आप बिल्कुल भंडारे की तरह रबड़ीदार, मलाईदार बनाएँगे, चाहे पतला दूध हो या फिर गाढ़ा दूध हो, सौ परसेंट आपकी खीर बेहद स्वादिष्ट बनेगी। हमारे यहाँ पर कोई भी त्यौहार हो, सबसे पहले मीठे में सभी के घर पर बनती है, वो होती है स्वादिष्ट चावल की खीर। तो चलिए इस बार बनाते हैं हम बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट खीर, वो भी मिनटों में। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को शुरू करते हैं। आज की बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट और टेस्टी खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे यहाँ पर एक कटोरी चावल। मैंने यहाँ पर वज़न से बोलूँ तो लगभग 200 ग्राम के लगभग चावल लिया है। यहाँ पे मैंने मोटे वाले चावल लिए हैं, जो खीर के चावल होते हैं ना, थोड़े मोटे वाले और छोटे वाले, वो चावल मैंने यहाँ पे लिए हैं। अब मैं ले लूँगी यहाँ पे एक बाउल और इसमें सारे चावलों को हमें डाल लेना है और चावलों को हमें बढ़िया से दो तीन बार अच्छे से साफ़ कर लेना है पानी से, और जिससे कि इसमें कोई धूल मिट्टी वगैरह हो वो निकल जाए और बहुत ही अच्छे से चावल साफ़ हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चावलों को मैंने बढ़िया से दो तीन बार पानी से साफ़ कर लिया, यानी कि धो लिया है। और अब मैं इसके ऊपर दो गिलास पानी डाल देती हूँ, जिससे कि चावल पानी में अच्छे से सोख हो जाएँगे। जब हम चावलों को थोड़ी देर भिगोने के लिए रख देते हैं ना पानी में, तो चावलों को उबलने में ज़्यादा परेशानी नहीं होती और बहुत कम समय में ये उबल के रेडी हो जाते हैं। तो यहाँ पर चावलों को मैं दस मिनट के लिए पानी में सोख होने के लिए छोड़ देती हूँ। फिर देखेंगे हम इन्हें दस मिनट बाद। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दस मिनट हमारे ख़त्म हुए। तो आप देख सकते हो चावल हमारे बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं और अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो यहाँ पर हम लेंगे एक बाउल, यानी कि यहाँ पे मैंने केटली ली है जिसमें हम चाय बनाते हैं। आपके पास कोई भी बर्तन हो वो आप ले सकते हो। और इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी पानी और सारे चावलों को हमें इसके अंदर डाल देना है। तो ये देखिए सारे चावलों को मैंने इस वाले बर्तन के अंदर डाल दिया है। अब हमें इन वाले चावलों को गैस पे रखना होगा और इनको पानी के साथ अच्छे से उबालना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चावलों को मैंने गैस के ऊपर रख दिया है इस वाले बर्तनों को, और इसमें मैंने एक गिलास पानी पहले डाला था और एक गिलास पानी मैं अब और डाल देती हूँ, क्योंकि एक गिलास पानी कम रह जाता है तो ये अच्छे से उबल नहीं पाते। और दो गिलास पानी मैंने चावल के अंदर डाल दिया है। अब बढ़िया से एक उबाल आने तक हम इसका वेट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चावल में एक बढ़िया सा उबाल आ गया है। अब आप देख सकते हो चावल को हमें पाँच मिनट तक ऐसे ही पकाना है, जिससे कि खीर बनने में आसानी होगी और बहुत ही बढ़िया टेस्टी खीर बनेगी हमारी। जब चावलों को हम पहले उबाल लेते हैं और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, तो पाँच मिनट तक हमें लगातार ऐसे ही चावलों को उबालना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चावल हमारे बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं और कितने अच्छे से उबल के तैयार हो गए हैं, आप देख सकते हो।
एक दाना मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ कि कितने अच्छे से हमारे चावल उबल के तैयार हुए हैं। बहुत ही ज़्यादा गर्म है चावल तो एक दाना मैं आपको, आप देख सकते हो, फोड़ के दिखा देती हूँ। आप देख सकते हो बिल्कुल बढ़िया से चावल का दाना फूट रहा है। इसका मतलब हमारे चावल पक चुके हैं और बहुत ही अच्छे से ये रेडी हो गए हैं खीर बनाने के लिए। तो इन वाले चावलों को हम नीचे उतार लेते हैं और जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी है ना, उसे हमें निकाल देना है और इनको एक छलनी में सारे चावलों को निकाल लेना है। अब हम गैस को बंद, गैस को बंद कर देते हैं और सारे चावलों को हम नीचे उतार के इसको एक छलनी में निकाल लेते हैं चावलों को और पानी को हमें फेंक देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे चावलों को मैंने इस छलनी के अंदर निकाल लिया है। आप देख सकते हो हमारे चावल बहुत ही अच्छे से उबल के रेडी हो गए हैं। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे रख देंगे हम एक कढ़ाई और इसमें हम डालेंगे दो छोटे चम्मच घी। अब आप देख सकते हो दो छोटे चम्मच घी हमें इसमें डालना है क्योंकि हम इसमें करने वाले हैं ड्राई फ्रूट्स को थोड़ा सा सेक लेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट लिए हैं, जिसमें मैंने लिए है एक कटोरी, यानी कि जितना आप खाते हो, लाइक करते हो ड्राई फ्रूट्स तो आप डालिए, अगर आप लाइक नहीं करते तो आप मत डालिए। यहाँ पे मैंने थोड़े से बादाम लिए हैं, थोड़े से काजू और सारी चीज़ों को मैंने चाकू से पतला पतला कट कर लिया है और थोड़े से मैंने यहाँ लिए हैं पिस्ता। सारी चीज़ों को मैंने चाकू से काट के छोटे छोटे पीसेज में कर लिया है। अब सारे ड्राई फ्रूट्स को मैं बढ़िया से घी में फ्राई कर लेती हूँ, यानी कि थोड़ा सा हल्का सा सेक लेती हूँ, जिससे कि खीर में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और खाने में खीर बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे ड्राई फ्रूट्स बहुत ही बढ़िया से सिक रहे हैं घी में। जब हम ड्राई फ्रूट्स को पहले घी में सेकते हैं ना तो खीर का स्वाद और भी दोगुना हो जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे ड्राई फ्रूट्स बहुत ही बढ़िया से सिक के तैयार हो गए हैं। तो अब इन्हें मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में। इनको हमें ज़्यादा नहीं सेकना, बस हल्का सा ही इनका कलर आ जाए पिंक सा और हल्के से ये रेड रेड हो जाए तो हमें इनको निकाल लेना है एक प्लेट के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने एक प्लेट के अंदर निकाल लिया है। और बहुत मैंने अभी इनमें किशमिश ऐड नहीं की है क्योंकि किशमिश को तो हम खीर में वैसे ही डाल देंगे तो बहुत ही अच्छे से वो तो वैसे ही फूल जाती है। और यहाँ लिए मैंने थोड़ी सी चिरौंजी, सौ सौ ग्राम के लगभग मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने सेक के रेडी कर लिया है। अब हम कढ़ाई को गैस से नीचे उतार लेंगे और गैस पे रखते हैं दूसरा, दूसरी कढ़ाई, यानी कि मैं यहाँ पे मैंने एक पतीला लिया है। इसके अंदर मैंने रखा है एक लीटर दूध। दूध को मैंने एक बार पहले गर्म कर लिया था। अब हम एक दूध में बढ़िया सा उबाल आने देते हैं। तो ये लीजिए, दूध में एक बढ़िया सा उबाल आ गया है, यानी कि दूध बढ़िया से एक बार और गर्म हो गया है। तो यहाँ पर हमने जो चावल उबाल के रखे थे ना, सारे चावलों को हमें इस दूध के अंदर डाल देना है और दो तीन मिनट तक हमें इन चावलों को दूध के साथ अच्छे से पकाना है, यानी कि दूध और चावल दोनों बहुत ही अच्छे से मिक्स नहीं हो जाते तब तक हमें इन्हें और पकाते रहना है। दो इस इस वाली खीर को बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बस दो से तीन मिनट इसको और लगेंगे। तो यहाँ पर दूध को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है चावल के साथ और अच्छे से इसे दो तीन मिनट, दो तीन मिनट तक और पका लेना है। जब तक हमारे दूध अच्छे से पक रहा है चावलों के साथ,
तब तक हमें करनी होगी नेक्स्ट तैयारी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो
एक मिनट लगभग दूध को हो गया है और बहुत ही अच्छे से चावल दूध के साथ मिल रहे हैं। तो दूध को हमें अच्छे से उबलने देना है चावल और दूध को। और यहाँ पर हम हमारी नेक्स्ट तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास एक नारियल पड़ा था, इसको हमें कद्दूकस करना है। तो यहाँ पे मैंने जो नारियल कद्दूकस करने का होता है ना, वो लिया है और सारे नारियल को हमें इस तरह कद्दूकस कर लेना है। अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट हो तो आप वो भी खीर में डाल सकते हो, पर उससे ज़्यादा टेस्ट नहीं आता खीर में। जब ये वाला नारियल हम डालते हैं ना खीर में तो इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खीर और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इस तरीके से हमें बिल्कुल ना तो ज़्यादा बारीक है और ना ही ज़्यादा ये मोटी है, इस तरीके से हमें नारियल को कद्दूकस करना है और सारे नारियल को कद्दूकस करके मैं आपको इसे दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे नारियल को मैंने बढ़िया से कद्दूकस कर लिया है। सारा नारियल तो हम इसमें नहीं डालेंगे, वो तो पड़ा था मेरे पास, तो मैंने सोचा चलो छील ही लेते हैं इसको। तो यहाँ पे मैंने सब ना, सारे नारियल को बढ़िया से कद्दूकस कर लिया है, बस इतना नारियल ही हमारी खीर में लगेगा। बाकी नारियल को हमें एक कंटेनर में भर के और रख देना है। तो यहाँ पर हम देखते हैं हमारी खीर को। तो ये लीजिए, खीर हमारी बहुत ही बढ़िया से उबल के तैयार हो गई है। आप देख सकते हो दूध और चावल कितने बढ़िया से उबल के तैयार हो गए हैं और दोनों चीज़ बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई हैं, यानी कि दोनों चीज़ अच्छे से आपस में मिल गई है और हमारा दूध और चावल बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है और बहुत ही अच्छे से उप मतलब गाढ़ी होती जा रही है। तो अब इस स्टेज पर मैं इसमें डाल दूँगी किशमिश। किशमिश को मैंने थोड़ी सी पानी में भिगो के रखा था, मैंने इसको घी में फ्राई नहीं किया किशमिश को, क्योंकि ये तो खीर में डालते हैं तो वैसे ही खूब बड़ी बड़ी हो जाती हैं, फूल जाती हैं खीर में डालते ही, गर्म खीर होती है तो। तो यहाँ पे खी खीर के अंदर मैंने किशमिश डाल दी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारा कोकोनट जो हमने जो हमने कद्दूकस करके रखा था। यहाँ पे एक कटोरी कद्दूकस हम, एक कटोरी हम यहाँ पे ले, कद्दूकस किया हुआ कोकोनट ले लेते हैं और इसे बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं खीर के अंदर डाल के। तो यहाँ पर आप देख सकते हो खीर के अंदर मैंने कोकोनट डाल दिया है और बहुत ही बढ़िया से इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे हमारे ड्राई फ्रूट्स जो हमने घी में सेक के रखे थे। सारे ड्राई फ्रूट्स को हमें खीर के अंदर डाल देना है और इन्हें भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमें धीरे धीरे करके सारे ड्राई फ्रूट्स को बढ़िया से मिक्स कर लेना है और अच्छे से चला लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो खीर हमारी बहुत ही अच्छे से उबल रही है। तो इस स्टेज पर हमें गैस को बंद कर देना है। खीर हमारी बहुत ही अच्छे से बनके तैयार हो गई है। तो गैस को कर देना होगा बंद और बंद गैस करके ही हमें इसमें चीनी डालना होगा। और यहाँ पर हमने ली है 200 ग्राम चावल लिए थे, तो उसी के हिसाब से मैंने 200 ग्राम चीनी ली है उसी कटोरी के नाप से। और बढ़िया से हमें चीनी को मिक्स कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी खीर बहुत ही बढ़िया से बनके तैयार है। बहुत ही अच्छे से हमारी खीर बन गई है और बहुत ही टेस्टी है। यहाँ पर मेरे से एक गलती हो गई, मैंने इसमें इलायची पाउडर नहीं डाला क्योंकि मेरे पास इलायची पाउडर नहीं था, तब मुझे बाद में याद आया। मैंने सोचा चलो इलायची को छील के ही डाल देते हैं। तो यहाँ पे इलायची के दाने को मैंने छील के इसके खीर के अंदर डाल दिया है। अगर आपके पास इलायची हो तो आप पहले डालिए, पर कोई बात नहीं, डरने वाली बात नहीं है। खीर अभी भी गर्म है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो ये लीजिए हमारी चावल की गर्मा गर्म खीर बहुत ही बढ़िया से बनके तैयार है। आपको कैसा लगा मेरा आज का वीडियो? बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट खीर बनके तैयार हो गई है। जब खीर हमारी बहुत ही बढ़िया से बनके तैयार है तो अब गार्निश के लिए हम ऊपर से डाल देते हैं इसमें थोड़े से कटे बारीक कटे हुए पिस्ता, थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम, क्योंकि जिसको भी खीर खाने का मन नहीं होगा या जो भी इस खीर को नहीं खाता होगा चावल की को, तो देखते ही उसका, देखते ही इस खीर को उसका भी मन कर जाएगा कि वाकई में खीर तो खाने लायक है। तो ये देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स मेरे बढ़िया से मिक्स हो गए हैं और ऊपर से हमारी खीर कितनी बढ़िया लग रही है देखने में। जो भी इस खीर को नहीं खाना पसंद करता हो वो भी इस खीर को खाने का मन करेगा जब इस खीर को वो देखेगा। तो आई होप आपको मेरा आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आपको आज मेरे आज के वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो, मेरी मेहनत पसंद आई हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए कि आप मुझे कौन से कोने से देख रहे हैं और आपको मेरा आज का वीडियो कैसा लगा। और जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक और ऐसी ही नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you watching for my video.